नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे निबंध लेखन। निबंध का विषय है मैं और मेरा दूरदर्शन, यानी कि टेलीविज़न। इससे संबंधित प्रश्न मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और सीबीएसई की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में भी पूछे जाते हैं। इसलिए आपको ये वीडियो ध्यानपूर्वक देखना चाहिए। तो सबसे पहले निबंध लिखने से पहले आप रूपरेखा जमा लीजिए। रूपरेखा का पहला बिंदु है प्रस्तावना, दूसरा बिंदु है दूरदर्शन का शाब्दिक अर्थ, तीसरा बिंदु है दूरदर्शन का आविष्कार एवं विकास, अगला बिंदु है दूरदर्शन से लाभ, फिर है दूरदर्शन से हानि और अंत में आता है उपसंहार। इसी प्रकार आप अपनी उत्तर पुस्तिका में नोट करिएगा इसको और परीक्षा में लिखकर आइएगा। तो कुछ पंक्तियों के साथ हम निबंध शुरू करते हैं। समाचार फ़िल्मों के संग में यह कार्टून दिखाता है, क्रिकेट मैच इसमें होते हैं, यह जन जन को भाता है। आज सैकड़ों चैनल इसके हमको सब अच्छे लगते, यही दूरदर्शन मेरा है, इससे सबका नाता है। दूरदर्शन मतलब होता है टेलीविज़न, इसमें बड़े की मात्रा आती है, ध्यान रखना आप। सब सबसे पहले हम देखते हैं प्रस्तावना। दूरदर्शन हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग बन चुका है। देश विदेश के विभिन्न जानकारियाँ हम घर बैठे ही प्राप्त कर लेते हैं। मनोरंजन संबंधी, शिक्षा संबंधी, चिकित्सा संबंधी, सांप्रदायिक भावना संबंधी, महिला संबंधी अनेक प्रकार की जानकारियाँ समय समय पर हमें दूरदर्शन से प्राप्त होती रहती हैं। अब हम देखते हैं दूरदर्शन का शाब्दिक अर्थ। दूरदर्शन शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, दूर धन दर्शन, जिसका तात्पर्य है दूर की चीज़ों का दर्शन, अर्थात देश विदेश की वे महत्वपूर्ण जानकारियाँ जिन्हें ज्ञात करना मुश्किल था, उन्हें दूरदर्शन के माध्यम से ही जानना संभव हो पाया है। अब हम देखते हैं दूरदर्शन का आविष्कार एवं विकास। आविष्कार आपको इसी प्रकार लिखना है दोस्तों, बड़ा आता है इसमें। दूरदर्शन का आविष्कार सन 1925 में हुआ था। इसके आविष्कारक का नाम जॉन लॉगी है ना, जॉन लॉगी बेयर्ड है, यानी कि जे एल बेयर्ड हैं, जो इंग्लैंड के निवासी थे। यह दूरदर्शन टीवी के माध्यम से घर घर में प्रसारित होता है। टेलीविज़न का एंटीना वायु तरंगों को ग्रहण करके इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों के माध्यम से प्रस्तुत करता है। आज वर्तमान अवस्था में विदेशों के साथ साथ भारत के सभी समस्त क्षेत्रों में दूरदर्शन स्थापित हो गए हैं। आज इसका विकास अत्यंत तीव्र, तीव्र आपको इस प्रकार लिखना है, बा बकरी का नहीं, वा वन का आता है इसमें, तीव्र गति से हो रहा है, ठीक है ना। और अब तो एंटीनो का गया जमाना, अब क्या आ गए, डिश टीवी आ गई, ठीक है ना, जो छतरी लगी होती है।
दूरदर्शन से लाभ। आज के समय में विद्यार्थियों के शिक्षण हेतु विभिन्न योग्य विद्वानों के माध्यम से पाठ्य सामग्रियों का प्रसारण किया जाता है। राष्ट्रीय शैक्षणिक कार्यक्रमों के अंतर्गत वैज्ञानिक अनुसंधानों, प्रशिक्षकों, प्रशिक्षणों तथा अध्ययनों, अध्यायों का भी प्रसारण किया जाता है, जो छात्रों के बौद्धिक विकास का उत्तम साधन है। आपने देखा होगा ज्ञान दर्शन, दूरदर्शन का एक चैनल चलता है ज्ञान दर्शन, उस पर मैथमेटिक्स, हिंदी, अंग्रेजी आदि की क्लास बारी बारी से लगती है। महिलाओं हेतु अनेक ज्ञानवर्धक सूचनाएँ प्रस्तुत की जाती हैं। चिकित्सा संबंधी, सौंदर्य संबंधी, शिक्षा संबंधी कार्यक्रम विभिन्न विशेषज्ञों द्वारा प्रस्तुत किए जाते हैं। देश विदेशों में होने वाली घटनाओं का, वहाँ के विकास का, नेता व राजनेता का संदेश, राष्ट्रीय उत्सवों की जानकारी, हास्य व व्यंग्य संबंधी कार्यक्रम, कवि कार्यक्रम, खेलकूद संबंधी जानकारी, मनोरंजन संबंधी कार्यक्रम के साथ साथ हर पल घटित होने वाले तथ्यों को समाचार द्वारा घर बैठे ही देखे जा सकते हैं। यानी कि इतने सारे कार्यक्रम हम घर बैठकर ही देख सकते हैं। अब कौन दिल्ली जाता है छब्बीस जनवरी का कार्यक्रम देखने, सब दूरदर्शन पर ही देख लेते हैं। बाघा बॉर्डर पर जो कार्यक्रम होता है हम दूरदर्शन पर देख लेते हैं। वैष्णो देवी की आरती हम दूरदर्शन पर देख लेते हैं, जो देश में क्रांति के समान फैल गया है। दूरदर्शन के साथ साथ ही दूरदर्शन के साथ साथ ही अनेक प्राइवेट चैनल भी हमें तरह तरह के मनोरंजक कार्यक्रम प्रदान करते हैं। यानी दूरदर्शन तो है ही सही हमारा राष्ट्रीय चैनल, साथ में प्राइवेट चैनल भी कूद आए हैं। जैसे जी टीवी, ये जी टीवी भारत का प्रथम चैनल है प्राइवेट चैनल। फिर Star TV, Sony TV, N D TV, Colors, Zee News, Star News, आज तक सभी चैनलों में मनोरंजन के क्षेत्र में क्रांति ला दी है। यानी जी टीवी भारत का प्रथम प्राइवेट चैनल है और जी न्यूज भारत का प्राइवेट प्रथम न्यूज चैनल है और दूरदर्शन तो हमारा भारत का प्रथम चैनल है ये। फिर है दूरदर्शन से हानि। हमारे जीवन का अभिन्न अंग बनने के बावजूद भी दूरदर्शन से कुछ हानियाँ हैं जिससे हमारा जीवन प्रभावित हो रहा है। छात्र अपनी पढ़ाई की अपेक्षा दूरदर्शन पर चलने वाले कार्यक्रमों के प्रति ज़्यादा आकर्षित होते हैं, जिस कारण उनका ज़्यादातर समय घर बैठे बैठे ही व्यतीत हो जाता है और उनका शारीरिक विकास, सामाजिक विकास तथा व्यवहारिक विकास रुक जाता है। आँखों पर भी बुरा असर पड़ता है, जिसके कारण उन्हें कम दिखाई देने लगता है। छोटी अवस्था में चश्मा लग जाता है।
आदि के साथ साथ अनेक बीमारियाँ भी हो जाती हैं। प्राइवेट चैनलों द्वारा प्रसारित अमर्यादित अथवा फूहड़तापूर्ण यानी कि अश्लील कार्यक्रम से बच्चों के कोमल मन पर बुरा प्रभाव पड़ता है। वह दिशा भ्रमित हो जाते हैं और कुछ तो बम्बई भाग जाते हैं, कुछ लड़के लड़कियाँ बम्बई भाग जाते हैं हीरो हीरोइन के लालच में और वहाँ पर उनका शारीरिक शोषण होता है। वे अपनी सभ्यता संस्कृति से विरक्त हो पाश्चात्य सभ्यता एवं संस्कृति के प्रति अनुरक्त होने लगते हैं। अंत में आता है निष्कर्ष अर्थात उपसंहार। मनोरंजन के क्षेत्र में क्रांति उत्पन्न करने वाले दूरदर्शन से जहाँ अनेकों लाभ हैं, वहीं कुछ हानियाँ भी हैं। परंतु मनोरंजन एवं शिक्षा के क्षेत्र में दूरदर्शन एक सशक्त माध्यम के रूप में पल्लवित एवं पुष्पित हो रहा है। यानी कि दूरदर्शन देखा जाए तो हमारा मित्र है, परंतु हम इसे गलत रूप में लेंगे तो ये हमारा शत्रु है। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है आपको कौन सा चैनल देखना है, कौन से चैनल को आपको रिजेक्ट करना है। धन्यवाद दोस्तों।